नमस्कार दोस्तों, यह है nagraj series की दूसरी कॉमिक्स, nagraj ki kabr. आइए इसे पढ़ते हैं। nagraj ki kabr, कथा परशुराम शर्मा, चित्रांकन संजय अष्टपुत्रे, संपादक मनीष चंद्र गुप्त। कुख्यात वैज्ञानिक प्रोफेसर नागमणि ने nagraj का निर्माण आतंकवादी गिरोहों के लिए किया। एक ऐसा शस्त्र जो प्रत्येक परिस्थिति का मुकाबला कर सकता था। महाशक्तिशाली nagraj को आतंकवादी गिरोह के सरदार बुलडॉग ने किराए पर प्राप्त कर लिया और nagraj ने आसाम में विनाश प्रारंभ कर दिया। लेकिन एक शक्तिमान योगी महात्मा गोरखनाथ ने nagraj को अपनी गुप्त शक्तियों के बल पर पकड़ लिया। फिर nagraj के मस्तिष्क का ऑपरेशन कर उसे प्रोफेसर नागमणि के चंगुल से मुक्त कर दिया। तब nagraj नेकी के रास्ते पर निकल पड़ा और उसने कसम खाई कि वह दुनिया से सभी आतंकवादी गिरोहों का सफाया कर देगा। बुलडॉग मेरा पहला शिकार होना चाहिए, क्योंकि उसी ने मुझे किराए पर हासिल किया था। आसाम में उसके कई बेगार कैंप हैं। मुझे सबसे पहले साकू कबीला देखना चाहिए, यहाँ से वही सबसे पास है। nagraj नागरस्सी की मदद से जंगलों को पार करता साकू कबीले की ओर बढ़ चला और फिर इन्हीं कैंपों से मुझे बुलडॉग के हेडक्वार्टर का पता चल जाएगा। एक रात का सफर तय करने के बाद nagraj सुबह ही साकू कबीले जा पहुंचा। यह मेरे लिए स्वर्णिम सवेरा है जो इन लोगों के लिए तबाही का अंधेरा लेकर आया है। nagraj बस्ती के एक खस्ता हाल होटल में जा पहुंचा। क्या तुम शेखू को जानते हो? वह इसी बस्ती में रहता है। शेखू, ठहरो, वहां बैठो। पता नहीं शेखू का नाम सुनकर यह क्यों घबरा गया। उधर होटल मालिक होटल के पिछवाड़े जा पहुंचा। अगर यह वही आदमी हुआ तो मुझे वह दौलत जरूर मिलेगी जो इस पर लगाई गई है। पास ही के एक झोपड़े में वह घुसा। रोमो सुनकर खुश होगा। रोमो, मैं एक अच्छी खबर लेकर आया हूं। फिर तो मैं सुबह सुबह तुम्हारा मुंह कड़वा जरूर करूंगा। मैंने उस आदमी को पा लिया है जिसकी तुम्हें तलाश थी। मुझे तो हर उस आदमी की तलाश है जो पैसा पैदा कर सके। किसी दिन यह शराब तुम्हें ले डूबेगी। इसी शराब के कारण तुम्हारी ताकत शेखू से कम पड़ती जा रही है। मेरे दुश्मन शेखू का नाम किस तरह लिया तूने? सवेरे सवेरे कमीने, भाग जा वरना मैं तेरा गला काट दूंगा। रोमो, मैं तुम्हारा दोस्त हूं, तुम्हें फिर से ताकतवर देखना चाहता हूं और तुम भूल रहे हो कि मैं तुम्हारे लिए एक खुशखबरी लेकर आया था। मुझे गुस्सा बहुत आने लगा है। खैर बता, क्या खुशखबरी लेकर आया है? बहुत दिनों के बाद एक आदमी शेखू की तलाश में आया है और यह वही आदमी मालूम पड़ता है जिसने मूर्ति लूटी थी और जिसे शेखू तलाश करता फिर रहा है। तुम्हें कैसे यकीन है कि यह वही आदमी है? शेखू ने मुझे उसका हुलिया बताया था। उसका कहना था कि उस हुलिया का आदमी कभी नजर आए तो तुरंत उसे खबर करके पांच हजार रुपये इनाम हासिल कर लूं।
बेवकूफ़, जिस आदमी को शेखू तलाश कर रहा है, वह खुद शेखू को तलाश करने उसी की मांद में क्यों आएगा? मैं इस बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानता, लेकिन हुलिया वही है, सांप जैसी आँखें, उसकी खास पहचान है। मेरा दिल कहता है कि यह वही आदमी है। ज़रूर वह मूर्ति लेकर आया होगा। इससे पहले कि वह शेखू के संपर्क में आए, हम काम कर सकते हैं। सबसे पहले यह जानना ज़रूरी है कि यह वही मूर्ति चुराने वाला है या कोई और। तुम उसे शेखू से मिलाने के बहाने झींगागार में ले जाओ। लेकिन याद रहे, इस मामले में हमारी पार्टनरशिप फिफ्टी फिफ्टी होगी। शराब का खर्चा निकालकर जो मिलेगा आधा आधा। यार रोमो मर जाएगा, लेकिन शराब नहीं छोड़ेगा। होटल मालिक वापस होटल में लौट आया। ए मिस्टर, चलो, तुम्हें शेखू से मिलवा दूँ। चलो। सचमुच वही है, बिल्कुल यही हुलिया बताया था शेखू ने। अब तुम इस गार में उतर जाओ, मुझे यहीं से वापस लौटना है। धन्यवाद दोस्त, तुमने मुझे यहाँ तक का रास्ता दिखाया। रोमो, वह झींगा गार में उतर चुका है और वह शत प्रतिशत वही आदमी है, उसका नाम nagraj है। हूँ, अब तुम होटल पर मेरा इंतज़ार करो। सबसे पहले मुझे इस गार का रास्ता बंद करना होगा, फिर चोर रास्ते से अंदर जाऊँगा। मेरा बेवकूफ़ दोस्त कालू कहता था कि शराब ने मेरी ताकत छीन ली, लेकिन अब भी मैं इन चट्टानों को उठा सकता हूँ। अगर मेरा बेवकूफ़ दोस्त मुझे चट्टान उठाते देख लेता तो शायद गश खाकर बेहोश हो जाता। यह पतली दरार अपने शरीर की मांसपेशियाँ सिकुड़ने की कला जिसे आती हो, वही ऐसे चोर दरवाजे पार कर सकता है। गार में, nagraj, क्या तुम मेरी आवाज़ सुन रहे हो? अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो जवाब दो। हाँ, मैं तुम्हारी आवाज़ सुन रहा हूँ। उसकी आवाज़ तीसरे मोड़ वाली गुफा से आ रही है। इस गार की आवाज़ों का अनुमान सिर्फ़ मैं ही लगा सकता हूँ। यहाँ आवाज़ गूंजती है, जरा सी आवाज़ पूरे गार में सुनाई पड़ती है और अंदाज़ा लगाना मुश्किल होता है कि आवाज़ कहाँ से आई है। हैरान होने की ज़रूरत नहीं nagraj, मैं ठीक तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ। क्या तुम शेखू हो? हाँ, मैं ही शेखू हूँ। मूर्ति कहाँ है nagraj? पहले मैं तुम्हारी पहचान करूँगा कि तुम शेखू ही हो या कोई और। अपनी दाईं हथेली दिखाओ। तुम शेखू नहीं हो। बुलडॉग के सभी क्षेत्रीय सरदारों के हाथ में एक चिन्ह गुदा होता है, वह तुम्हारी हथेली पर नहीं है। ये रहा मेरी हथेली का निशान। मैं मास्टर रोमो हूँ। रोमो जो इस दुनिया में सिर्फ़ एक है और अकेला है, जिसके पुरखे ताकत की पूजा करते थे और जो मुझे विरासत में मिली है। मार्शल आर्ट्स में इसे मंकी ब्लो कहते हैं nagraj.
या हाथापाई बंद करो और पहले मेरी बात सुनो। मास्टर रोमो अपने प्रतिद्वंदी को बोलने का मौका ज़रूर देता है। बोलो, तुमने मुझे यहाँ बुलाकर घेरने की कोशिश क्यों की? क्या दुश्मनी है तुम्हारी मुझसे? हाँ, यह बात तुम्हें ज़रूर पूछनी चाहिए, इसका तुम्हें हक है। nagraj, तुम वह शख्स हो जो आसाम के पौराणिक मंदिर से करोड़ों की मूर्ति चुरा कर ले गए थे और जिन लोगों के लिए तुमने यह काम किया था, मूर्ति अभी तक उन्हें नहीं पहुंचाई। इसका मतलब वह मूर्ति अभी तक तुम्हारे कब्जे में है और मैं उसे हासिल करना चाहता हूँ। क्या तुम्हारा संबंध शेखू से है? कभी था जब मैं उसके लिए भाड़े का कातिल बनकर चंद रुपए पा लेता था। मैंने इस गिरोह के लिए बड़े बड़े काम किए, लेकिन फिर मुझे इस कारोबार से नफरत हो गई और मैंने शेखू के लिए काम करना छोड़ दिया। लेकिन मैं तुम्हें यह सब बातें बताने नहीं आया हूँ, मैं तुमसे मूर्ति हासिल करने आया हूँ। मूर्ति मेरे पास नहीं है और ना ही तुम उसे हासिल कर सकते हो। ठाक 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 ठाक। साई। आदमी जानदार है, लेकिन अक्ल दुरुस्त नहीं है, इसकी अक्ल दुरुस्त करनी होगी। ओह, तो तुम मार्शल आर्ट्स भी जानते हो और यह है तुम्हारा असली रूप। ठाक। स्नेक हैंड का माहिर है। ठाक ठाक ठाक। तड़ाक, आह, ठाक, तड़ाक। साई साई। मैं चाहूँ तो तुम्हारी ज़िंदगी छीन सकता हूँ रोमो, भले ही तुम मास्टर हो, लेकिन मेरे मुकाबले नहीं ठहर सकते। पहली बार मेरा पाला किसी उस्ताद से पड़ा है, मैं अपनी शिकस्त कबूल करता हूँ। तुम चाहो तो मेरी ज़िंदगी छीन सकते हो, क्योंकि मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा सलूक किया। झींगागार में फंसा मेरा शिकार आज तक निकल नहीं पाया। तुम पहले व्यक्ति हो जिसकी शक्ति अपरंपार है। मैं तुम्हारी गुस्ताखी को माफ़ करता हूँ, लेकिन गिरोह के लोग इस गुस्ताखी की सज़ा मुझे ज़रूर देंगे। मैं कुत्ते की मौत नहीं मरना चाहता हूँ, इसलिए बेहतर है कि तुम मुझे यहीं कत्ल कर दो। जिस गिरोह की बात तुम कर रहे हो वे मेरे दुश्मन हैं। मैं इस बुराई के विरुद्ध लड़ने वाला एक सिपह सालार हूँ। मूर्ति उसी मंदिर में पहुँच चुकी है जहाँ से चुराई गई थी। अगर यही बात है तो मैं तुम्हारा सिपाही बनकर कुत्ते की मौत मरने के लिए भी तैयार हूँ। सिपाही नहीं, दोस्त। nagraj, तुम सचमुच महान हो। मैं बाहर निकलकर गार का दहाना खोलता हूँ। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है दोस्त, मैं भी तुम्हारी तरह इस दरार से निकल सकता हूँ। दोनों गार से बाहर निकल आए। रोमो, जब उन लोगों को पता चलेगा कि तुम विद्रोही हो गए हो तो? नहीं, उसका उन्हें कुछ पता नहीं चलेगा, क्योंकि अब मैं उनके लिए काम नहीं करता हूँ। एक बात याद रखना रोमो, मैंने तुम्हें अपना दोस्त बनाया है, इसलिए तुम बुलडॉग के बारे में सच सच बताओगे।
इस खेल में तुम विभीषण की भूमिका अदा करोगे और मैं राम की। इस तरह रावण की लंका भस्म हो जाएगी। अभी हम शेखू के पास चल रहे हैं, लेकिन उसे हमारी योजना का पता नहीं चलना चाहिए। अब मुझे फिर शराब की तलब महसूस हो रही है। दोनों वापस उसी बस्ती में लौट आए। हम रात के अंधेरे में शेखू तक पहुंचेंगे। बस्ती में अंधेरा फैल गया। अब यह शराब पीनी बंद करो और मुझे शेखू के पास ले चलो। हाँ, अब तक वह अफीम की खेती से लौट चुका होगा। यह जो गोल घेरे में झोपड़ियां बनी हैं, सब शेखू की हैं। इसके बीच एक बड़ा दालान है जिस पर शेखू का मकान खड़ा है। इस गेट से अंदर जाया जाता है। गेट पर स्टेनगनधारी खड़े हैं। वहीं रुक जाओ, कौन हो तुम लोग? अबे मैं रोमो हूं, गधे की औलाद, तुम सबका बाप। यह शराबी बॉस का मुंह लगा है, लेकिन इसके साथ कौन है? यह मेरा भाई है, काम मांगने आया है। रोमो की इतनी बेकदरी कि तुम उसे रोकने की हिम्मत कर सको? जाने दो, इसे मुंह क्यों लगते हो? ठीक है, जाओ। शेखू दालान में बैठा था। रोमो आया है बॉस, अपने भाई को साथ लाया है, उसे यहां भेज दो। मैं रोमो का भाई नहीं हूं और तुमसे अकेले में बात करना चाहता हूं। क्या मतलब? कौन हो तुम? nagraj. nagraj? सबूत चाहिए तुम्हें इसका? नहीं, मुझे इसकी जरूरत नहीं। रोमो किसी गलत आदमी को यहां नहीं ला सकता। तुम सब लोग nagraj के स्वागत के लिए जश्न की तैयारी करो। हम तुम्हें तलाश कर रहे थे nagraj, रोमो तुम्हें कहां मिला? करीब के जंगलों में रास्ता भटक गया था, वहां रोमो मुझसे टकरा गया और फिर मुझे यहां ले आया। मूर्ति कहाँ है? फिलहाल मैंने उसे कहीं छिपा दिया है। उसकी वजह से एक जादूगर मेरे पीछे पड़ गया था। उस जादूगर की वजह से हम पहले भी बहुत नुकसान उठा चुके हैं। मूर्ति उसके हाथ तो नहीं लगी? नहीं, लेकिन फिलहाल उसे हासिल करना भी संभव नहीं है। इस समय सबसे आवश्यक काम है मेरी बुलडॉग से मुलाकात होना, और उसकी व्यवस्था तुम कर सकते हो। मैं हेडक्वार्टर को तुम्हारा संदेश पहुंचा दूंगा, फिर जैसा आदेश ऊपर से प्राप्त होगा उसी के अनुरूप काम किया जाएगा। nagraj के स्वागत में जश्न मनाया गया। तुम्हारे संबंध में बहुत चर्चा सुनी है nagraj, क्या अपनी कला का प्रदर्शन करोगे? मैं अपनी कला को सार्वजनिक प्रदर्शन की चीज नहीं समझता। Hello Shekhu, group number five on the line, over. Headquarter zero, control station, over. Nagraj आ गया है, स्टेशन फाइव में मौजूद है और सुपर बॉस से मुलाकात करना चाहता है, ओवर। जवाब का इंतजार करो, ओवर।
कुछ समय उपरांत सुपर बॉस का हुक्म है कि nagraj को खत्म कर दो। nagraj को खत्म? हेलो, मेरे कानों को धोखा तो नहीं हुआ? nagraj ने हमसे गद्दारी की है, उसे खत्म कर दो, ओवर एंड ऑल। शेखू ने अपने वफादार साथियों को तुरंत बुलाया। चारों तरफ मोर्चाबंदी कर दो, nagraj किसी भी रास्ते से निकलने ना पाए, उसे खत्म करने का ऐलान है। ओके बॉस, वह बचकर नहीं निकल सकता। फिर शेखू ने रोमो को तलब किया। बहुत दिनों से मैंने तुमसे काम नहीं लिया, क्या तुम्हारी ताकत आज भी बरकरार है या शराब ने तुम्हें खोखला कर दिया? काम बताओ उस्ताद, और काम की कीमत बताओ। तुम्हें आम खाने से मतलब होना चाहिए, पेड़ गिनने से नहीं। तुम्हें nagraj की हत्या करनी है। क्या? वह तुम पर यकीन करता है, तुम उसे आसानी से ठिकाने लगा सकते हो। और अगर वह तुमसे बच निकला तो बाहर दूसरे लोग उसके स्वागत के लिए तैयार मिलेंगे। एक लाख रुपया नगद मिलेगा। एक लाख रुपया? इसके लिए तो मैं अपना भी कत्ल कर सकता हूँ। लेकिन क्या मैं पूछ सकता हूँ यह फैसला अचानक कैसे हुआ? सुपर बॉस का ऑर्डर आया है। रोमो nagraj के पास पहुंचा जो एक झोपड़ी में शेखू का मेहमान बना हुआ था। तुम्हारे कत्ल का फरमान लेकर आया हूं। इसका मतलब भेद भेद नहीं रहा। इतनी जल्दी शुरुआत हो जाएगी मुझे उम्मीद नहीं थी। तुम मुझे जख्मी करके यहां से भाग निकलो और मैं बताता हूं कि भागने के लिए तुम्हें कौन सा रास्ता अपनाना है। नहीं रोमो, जिन लोगों को मालूम हो चुका है कि nagraj ने गद्दारी की है वे तुम्हारी गद्दारी से भी वाकिफ होंगे, इसलिए मैं तुम्हें साथ लेकर ही जाऊंगा। अगर उन्हें मेरी गद्दारी का पता चल गया था तो फिर उन्होंने मुझे तुम्हारे कत्ल के लिए एक मोटी रकम की पेशकश क्यों की? इसका जवाब मैं तुम्हें दूंगा। ओह शेखू, तुम हमारी बातें सुन रहे थे? मैं अपने कमरे में बैठकर भी तुम्हारी बातें सुन सकता था। देखो इस गुलदस्ते में क्या है। माइक्रोफोन। मैंने कच्ची गोलियां नहीं खेली हैं nagraj. आश्चर्य इस बात का है कि रोमो को तुमने अपने फरेब में कैसे ले लिया। डोंट मूव, मेरे साथ सच्चे निशानेबाज हैं। मेरा ख्याल था कि एक लाख के लालच में रोमो तुम्हें कत्ल कर देगा या फिर तुम रोमो को कत्ल कर दोगे, फिर तुम में से एक रहेगा जिसे बाहर निकलते ही गोलियों से भून दिया जाएगा। लेकिन तुम तो कहते थे कि सुपर बॉस का हुक्म है। सुपर बॉस के हुक्म के बाद ही तो मुझे तुम्हारी गद्दारी का एहसास हो गया रोमो। बहरहाल अब दोनों मरने के लिए तैयार हो जाओ। बेटा आई फुस। अपने साथियों पर सांपों का हमला होते देख शेखू भाग खड़ा हुआ। कमॉन रोमो, जमीन से चिपक जाओ, धाएं धाएं, रट रट रट।
उनकी गोलियाँ मेरा पीछा करेंगी। मैं उनका सारा ध्यान अपनी तरफ़ केंद्रित रखूँगा और इस बीच तुम फरार हो सकते हो। मैं पीठ दिखाकर भागने वालों में से नहीं हूँ। तुम्हें यहाँ अकेला छोड़कर नहीं भाग सकता उस्ताद। अभी मेरा भी कमाल देखो। ओह, nagraj तो सांप की तरह तेज़ी से रेंगता निकल गया। मुझे भी अपनी कला का प्रदर्शन करना चाहिए। और रट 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 ढाई धुड़ाम। उधर रोमो छप्पर फाड़कर कूदा और याई ठाक। उधर फुस ठाक ठाक रिटा टाट टड़ाक जिप। शेखू के अड्डे पर तबाही के बादल मंडराने लगे। ले, अब आग का खेल देख। फुप फुप, शा, सांप, साई साई साई, सांप। तभी शेखू भाग रहा है, मगर शेखू को nagraj के नाग ने रोक लिया। बाप रे सांप। बस्ती में शोर मच गया। लोग बस्ती छोड़कर भागने लगे। झोपड़ियाँ भीषण आग की लपटों में घिर चुकी थी। तू ज़िंदा रहकर हमारे काम आ सकता है। रोमो अब तक नहीं आया। मैं यहाँ पहले से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, उस्ताद। तुम यह थैले में क्या भर लाए? कीमती शराब की बहुत सी बोतलें मिल गई, मैं समेट लाया। किसी सुरक्षित जगह चलो। झींगागार से अधिक सुरक्षित जगह कोई नहीं। दोनों झींगागार पहुँच गए। शेखू डर के मारे बेहोश हो गया है। इसे होश में लाओ। यह कुत्ता होश में आ गया उस्ताद। मेरी आँखों में देख शेखू, शाबाश। अब तू मीठी नींद सो जा। nagraj ने शेखू को अपनी सरपीली आँखों से सम्मोहित कर डाला। बुलडॉग के अधीन कितने स्टेशन काम कर रहे हैं? सात। सातों की पूर्ण जानकारी दो। सम्मोहित अवस्था में nagraj ने शेखू से बहुत सी बातों की जानकारी हासिल कर ली। उस्ताद, तुम तो जादूगर भी हो। शेखू जैसे छह बॉस और हैं जो बुलडॉग के अधीन काम कर रहे हैं। इस तरह बुलडॉग के गिरोह की रीढ़ में छह जोड़ और बाकी हैं। पहले हम इन जोड़ों को तोड़ेंगे, इसके बाद रीढ़ की हड्डी टूट जाएगी। यह गार मुझे बेहद पसंद आया। शेखू को यहीं कैद रहने दो। मैं भी अपने कैदी यहीं रखना पसंद करता हूँ। अगली सुबह यहाँ से सबसे करीब स्टेशन नंबर चार पड़ता है। पूरा नक्शा तुम्हारे दिमाग में आ गया होगा रोमो। तुमने यह इलाका घुमा हुआ है। हाँ, स्टेशन चार डिब्रू पहाड़ी पर है। वे लोग डिब्रू पहाड़ी की ओर रवाना हो गए। उधर बुलडॉग के हेडक्वार्टर में खलबली मच गई। तुम सब लोग मुझे मनहूस खबरें सुनाने आए हो। सुपर बॉस, हम आपको किसी भ्रम में नहीं रखना चाहते। nagraj हमारे सभी अड्डों पर कहर ढाता बढ़ रहा है और उसका रुख बुलडॉग की तरफ़ है, यानी मेरी तरफ़, यही ना? उसकी गतिविधियाँ यही संकेत दे रही हैं। हर प्रकार का सुरक्षा कवच, हथियार सब उसके सामने नकारा है। इसके अलावा हमारा एक गद्दार साथी रोमो उसका साथ दे रहा है। इस तरह तो वह तुम सबको बर्बाद कर देगा।
मैंने उसकी कलाओं का प्रदर्शन देखा है, वह है ही इस योग्य कि हर सुरक्षा कवच को तोड़ सके। हजारों सांप उसके स्नायुओं में जीते हैं। हमारे पास ऐसी कोई मशीन नहीं है जो nagraj को रोक सके। फिर भी एक इंसान ऐसा है जो उसकी रोकथाम कर सके। प्रोफेसर नागमणि, रेडियो फोन पर नागमणि से हमारी बात कराओ। प्रोफेसर नागमणि, हमने पैसा देकर तुम्हारा हथियार खरीदा था और वह हमें ही डस रहा है। nagraj ऐसा नहीं कर सकता, पूरी बात बताओ। बुलडॉग ने नागमणि को फोन पर सारी बातें संक्षेप में बता डाली। होल्ड अप करो, मैं अभी पता लगाता हूं कि nagraj कहाँ है और क्या कर रहा है। इस मशीन में nagraj का दिमाग कैद है, अभी सारी स्थिति साफ हो जाएगी। ओह, इस मशीन से तो इसका संबंध विच्छेद हो गया। इसका मतलब वह मेरे कंट्रोल से बाहर हो गया है। माय गॉड, मेरी मेहनत पर पानी फिर गया। अब तुम्हारी भलाई इसी में है कि अपने सभी बचे खुचे अड्डों को खाली कर दो। nagraj अब मेरे कंट्रोल में नहीं रहा। बेवकूफ गधा। सबसे पहले तो nagraj ने यह गद्दारी की कि मूर्ति चुराकर हमें नहीं दी। हमने दंगा भड़काना चाहा, वो भी नाकाम हो गया। इस नागमणि ने भी हमारे साथ धोखा किया है। मैं इन सबको चुन चुन कर मारूंगा। सुपर बॉस, सातवां अड्डा भी तबाह हो गया। उफ, इसका मतलब अब वह इस जगह से अधिक दूर नहीं। सब लोग हेडक्वार्टर खाली करके कंपाली दर्रे में फैल जाओ। nagraj बुलडॉग के हेडक्वार्टर तक पहुंचा। रोमो, यहाँ बड़ी अजीब सी खामोशी है। हाँ, फाटक भी चौपट खुला है। वाह, क्या स्वागत है, वीराना ही वीराना। फाटक बंद हो गया और चार दीवारी पर भी बिजली का करंट प्रवाहित कर दिया गया होगा। लेकिन यहाँ तो कोई भी नजर नहीं आ रहा उस्ताद। लेट जाओ, बड़ाम धूम धड़ाम। फाटक या चार दीवारी को मत छूना, हमारे ऊपर मिट्टी और पत्थरों का रेला उड़ा आ रहा है। बड़ाम, फिलहाल इस गड्ढे में कूद जाओ। इस गड्ढे से बाहर निकलो वरना हमारी कब्र यहीं बन जाएगी उस्ताद। अगर हम बाहर निकले तो हमारे चीथड़े उड़ जाएंगे। उन्होंने हर इंच पर मौत बिछा दी और हम पर उनकी नज़र है। सब कुछ दूर से कंट्रोल हो रहा है। ओह, जमीन में भूकंप, मिट्टी और पत्थरों का रेला, जमीन पर दरारें पड़ रही हैं। बस हमारा किस्सा खत्म हो गया उस्ताद, मैं आखिरी बोतल मुंह से लगा लूं। क्या nagraj इस कब्र से बाहर आ सकेगा? दोस्तों, यह जानेंगे हम Nagraj series की अगली कॉमिक्स nagraj का बदला में। तब तक के लिए धन्यवाद।